फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे एंथ्रोपोलॉजी का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट पार्ट यानी कि SOCIAL ANTHROPOLOGYSAMAAJIK MANVIKI, कि ये क्या होता है, इसकी क्या डेफिनेशन है, क्या मेथोडोलॉजी है इसकी स्टडी करने की, क्या मेथड्स यूज़ करते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। Hello everyone, welcome back to my channel Sociology Bites और आज के टॉपिक में हम पढ़ेंगे Samaajik Manveeki. It is concern with the study of human societies and cultures and their development. यानी कि जो Samaajik Manveeki है, हमें इसके नाम से ही पता चल रहा है SOCIAL ANTHROPOLOGY, यानी कि हम इसमें ज़्यादातर क्या पढ़ेंगे, सोसाइटी के बारे में पढ़ेंगे कि उस टाइम पे जो सोसाइटी बन रही थी वो कैसी थी और क्या डेवलपमेंट हो रहे थे, क्या चेंजेस थे, क्या कल्चरल डिफरेंसेस थे, क्या प्रोसेसेस हो रही थी उस टाइम, इन सारी चीज़ों को हम इसमें पढ़ेंगे। तो पहली ही लाइन में बताया गया है कि the study of human societies and cultures and their development, की उसमें क्या-क्या डेवलपमेंट हुआ। डोमिनेंट कंस्टिट्यूएंट ऑफ एंथ्रोपोलॉजी, इसको क्या कहा गया, ये बहुत डोमिनेंट यानी कि बहुत ही महत्वपूर्ण या कह लीजिए आप विषय वस्तु है एंथ्रोपोलॉजी की स्टडी की। Social anthropologist seek to understand how people live in societies and how they make their life meaningful. यानी कि पुराने टाइम में जो लोग होते थे, जब उन्हें सेंस नहीं था कि उन्हें क्या पहनना है, क्या खाना है और उन्हें कैसे इंतज़ाम करना है उनके भोजन का, उनके रहने का, तब उस सिचुएशन में कैसे उनमें डेवलपमेंट हुआ और कैसे उनमें सेंस आया कि उन्हें केवल दिन भर शिकार करना, खाना, घूमना, रहना, यही सारी चीज़ें नहीं हैं, उनके पास और भी बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं करने के लिए। जब सोसाइटी मेंटेन होनी शुरू हुई, अलग-अलग सोसाइटीज़ थी, पैट्रियार्कियल सोसाइटी थी, एग्रेरियन सोसाइटी थी, है ना, तो इन लोग को कैसे सेंस आया, इन सारी चीज़ों के बारे में सोशल एंथ्रोपोलॉजिस्ट पढ़ते हैं। Study of all people everywhere, पूरी सोसाइटी में, पूरे वर्ल्ड में जो लोग हैं उनके बारे में ये स्टडी करते हैं कि वो कैसे बिहेव करते हैं, कैसे रहते हैं, क्या करते हैं, क्या सोचते हैं, है ना, कहाँ से उनका ओरिजिन हुआ है, वो कैसे अपनी एक सोसाइटी में खुद को मेंटेन रखते हैं और कैसे सोसाइटी को मेंटेन रखने में हेल्प करते हैं। Comparison are done to explore the similarities and the differences among different cultures and societies. अब सोसाइटीज़ के बारे में पढ़ते तो ये उसमें कंपैरिजन भी करते हैं, प्रेजेंट और पास्ट का कंपैरिजन करते हैं, पास्ट में जो कई सोसाइटीज़ अगर रही होंगी या थी उनके बीच में कंपैरिजन करते हैं, है ना, ताकि ये डिफरेंसेस और सिमिलैरिटीज़ जान सकें। जैसे उस समय भी लोगों की मेन नीड क्या थी, मेन ज़रूरत क्या थी उनकी, खाना, पहनना, रहना, जानवरों से बचना, अपनी जान बचा के रखना। आज भी लोगों की नीड वही है। आज भी लोगों के लिए सबसे पहले खाना, रहने के लिए उन्हें जगह चाहिए है, पहनने के लिए उन्हें कपड़े चाहिए हैं। तो कुछ ऐसी बेसिक नीड्स हैं जो तब भी थी और आज भी हैं, सेम है। ये कैसे पता चला? जब एंथ्रोपोलॉजिस्ट ने स्टडी की और पुरानी सोसाइटीज़ से नई सोसाइटीज़ जो पास्ट है और जो प्रेजेंट है इनके बीच में कंपैरिजन करके डिफरेंसेस और सिमिलैरिटीज़ का पता लगाया।
The name social anthropology came into use some 60 years ago to distinguish the subject from ethnology, यानी कि कुछ 60 साल पहले Social Anthropology इंट्रोड्यूस हुआ था, एथनोलॉजी से इसको डिफरेंट सब्जेक्ट बताया गया था। क्यों? एथनोलॉजी क्या करता है? Comparative study of two और मोर कल्चर्स, यानी कि वो दो या दो से ज़्यादा कल्चर्स की कंपैरेटिव स्टडी करता है। लेकिन Social Anthropology में ए टू जेड सारी चीज़ों की स्टडी होती है, कंपैरिजन भी होता है, डिफरेंसेस और सिमिलैरिटीज़ भी बताई जाती हैं, है ना, कैसे रहते थे, क्या खाते थे, कहाँ से ओरिजिन हुआ, कैसे सोसाइटी बनी, ये सारी चीज़ें Social Anthropology में हम पढ़ते हैं। इसलिए Social Anthropology को एथनोलॉजी से अलग किया गया। Emerged in Britain in the early years of 20th century, was comparative, field work based and was used to describe a distinctive style of anthropology. यानी कि कुछ बीस, बीसवीं शताब्दी में ये इमर्ज हुआ था Social Anthropology. कंपैरेटिव था, यानी कि दो कल्चर्स का कंपैरिजन करके बताता था। FieldWork पे बेस्ड था, यानी कि जो भी डेटा मिलते थे वो FieldWork पर बेस्ड होते थे। अब हम देखेंगे इसकी कुछ definitions. Social anthropology is the study of human society and culture. ये हमें नाम से ही पता चल रहा है कि Social Anthropology जो है वो ह्यूमन सोसाइटी को और उसके कल्चर को स्टडी करती है। The branch of anthropology that studies human societies emphasizing interpersonal and inter group relations, यानी कि जो हमारे पर्सनल अंदरूनी कह लीजिए आप या इंटरपर्सनल और इंटर ग्रुप्स रिलेशंस होते हैं, ये उसकी स्टडी भी करती है, यानी कि micro studies as well as macro studies सारी स्टडीज़ करती है। According to Evans Pritchard, social anthropology includes the study of all human cultures and societies. According to John Lewis, social anthropology is a comparative discipline of the study of social institutions. According to Piddington, social anthropologists study culture of contemporary primitive communities. According to Charles Wiening, anthropology is the study of social behavior, especially from the point of view of the systematic comparative study of social forms and insti-, institutions. According to S.C. Dubey, social anthropology is that part of cultural anthropology which devotes its primary attention to the study of social structure rather than material aspects of cultures. यानी कि ये different different sociologist की, anthropologist की definitions थी, जिसमें किसी का मानना है कि Social Anthropology ह्यूमन कल्चर और सोसाइटी की स्टडी करता है, किसी का मानना है कि कंपैरेटिव स्टडी करता है, किसी का मानना है कि कल्चरल स्टडी करता है कब का, जो हमारी प्रिमिटिव सोसाइटीज़ थी उनकी कल्चरल स्टडी करता है और उन्हीं का कंपैरिजन करता है। तो यहाँ पे अलग-अलग डेफिनेशंस दी गई। अब हम देखते हैं एम्स और subject matter of social anthropology. तो according to Evans Pritchard, social anthropology has primitive societies at its subject matter. यानी कि इन्होंने क्या कहा कि Social Anthropology के पास जो मेन सब्जेक्ट मैटर है वो प्राचीन जो हमारी प्रिमिटिव सोसाइटीज़ होती थी, है ना। प्राचीन समाज जो होता था हमारा, उनकी स्टडी ही मेन इसका सब्जेक्ट मैटर है। Primary aim of social anthropology is to gather information about human nature, यानी कि जो इसकी प्राइमरी स्टडी है, प्राइमरी जो इसका एम है, सॉरी, वो ये है कि ये ह्यूमन नेचर के बारे में इंफॉर्मेशन गैदर करे। Study of process of cultural changes, reconstructing social history, studies human societies all over the world, find similarities and differences in diverse societies, यानी कि कल्चरल चेंजेस में क्या क्या प्रोसेसेस हो रही हैं, सोसाइटीज़ की study all over the world, यानी कि पूरे वर्ल्ड में जो भी ह्यूमन सोसाइटीज़ हैं उनकी स्टडी करना इसका एम है। सिमिलैरिटीज़ और डिफरेंसेस फाइंड करना डिफरेंट डिफरेंट सोसाइटीज़ में, ये इसका एम है। Studies different areas of society like economic, political, ecological, ethno archaeological, psychological aspects of human society, यानी कि सिर्फ कल्चरल चेंजेस ही नहीं, सारी चीज़ें सोसाइटी में कि उसका इकोनॉमिक, अ, क्या कंडीशन है, पॉलिटिकल क्या कंडीशन है, सारी चीज़ें, सारे एस्पेक्ट्स स्टडी करना ही इसका एम या फिर सब्जेक्ट मैटर है। Also includes micro as well as macro level studies. मैंने पहले ही बताया कि अगर कोई भी सब्जेक्ट की स्टडी करी जा रही है तो वो एक माइक्रो लेवल से लेकर मैक्रो लेवल तक सारी चीज़ें उसकी पढ़ी जाती हैं, सारी इन्फॉर्मेशन उसकी गैदर की जाती हैं। Study area is vast from the formation of culture to cultural change, from the formation of society to social processes, it covers all the phenomena. यानी कि कल्चरल चेंज से लेकर के या फॉर्मेशन ऑफ कल्चर, सारी चीज़ें ये स्टडी करता है। इसका भी जो स्टडी एरिया है वो बहुत वास्ट है। कल्चर क्या है, कल्चरल चेंजेस क्या है, फॉर्मेशन ऑफ सोसाइटी, सारी चीज़ें ये स्टडी करता है। तो अब हम देखेंगे according to the Royal Anthropological Society of Great Britain and Ireland, the most important aim of social anthropology are as following. The study of primitive culture in its present form, यानी कि जिस फॉर्म में है प्रिमिटिव कल्चर उसको वैसे ही स्टडी करना। The study of cultural contact and specific processes, reconstruction of social history, search for universally valid laws. Social anthropology is closely related to history and archaeology, यानी कि SOCIAL ANTHROPOLOGY जो हम स्टडी कर रहे हैं वो हिस्ट्री और आर्कियोलॉजी से बहुत ज़्यादा कनेक्ट कर पाता है या क्लोज है। क्यों? क्योंकि इसमें हम पुरानी चीज़ों के बारे में पढ़ रहे हैं, हिस्ट्री में भी हम पुरानी चीज़ों के बारे में पढ़ते हैं, है ना। इसलिए ये कहा गया कि इट इज़ वेरी क्लोज और it is very closely related to history and archaeology. अब हम पढ़ेंगे SOCIAL ANTHROPOLOGY के स्टडी मेथड्स के बारे में, यानी कि methodology in anthropology. A cultural और social anthropologist uses several methods to study, यानी कि ये सारी स्टडीज़, ये सारी इन्फॉर्मेशंस गैदर करने के लिए जो एंथ्रोपोलॉजिस्ट होते हैं उनको बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स का यूज़ करना पड़ता है। पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन यानी कि वहीं पर जाकर उनके साथ पार्टिसिपेट करके फिर ऑब्जर्वेशन करना, इंटरव्यूइंग, इंटरव्यू लेना, कल्चरल कंसल्टेंट के थ्रू स्टडी इंफॉर्मेशंस गैदर करना। अब कल्चरल कंसल्टेंट कौन होते हैं? उसी किसी एक पर्टिकुलर सोसाइटी, पर्टिकुलर कल्चर का एक पर्सन होता है जो कि इंटरेस्टेड होता है अपने कल्चर के बारे में दूसरों को बताने में। And questionnaires, ethnographic mapping, genealogical methods, life histories, photos and videos, the study books, newspapers, maps, यानी कि ये सारी चीज़ें, ये सारे मेथड्स हैं कल्चर के बारे में जानने के, पुराने लोगों के बारे में जानने के लिए और उनके बारे में डेटा, स्टडी, इंफॉर्मेशन गैदर करने के लिए। तो इनमें से हम कुछ ही मेन जो मेथड्स यूज़ हुए हैं उन्हीं के बारे में डिस्कस करेंगे। पहला मेथड है observation, least invasive method. Anthropologist minimally integrates themselves into society, gather information through verbal communications, focuses on community interactions, conduct interviews with participants of the group that is being studies. यानी कि लीस्ट इन्वेसिव मेथड, यानी कि बिना उस सोसाइटी को ज़्यादा इंटरप्ट किए उसके बारे में ऑब्जर्वेशन करना, यानी कि उन लोगों को ना पता चले या उन लोगों को हमारे ऑब्जर्वेशन करने से दिक्कत ना हो। तो ये वैसा मेथड है कि ये कम से कम उन लोगों के बीच में उन लोगों को इंटरप्ट करता है और ऑब्जर्वेशन करता है। और ये क्या करता है कि बहुत कम ही सोसाइटी में खुद को इंक्लूड करता है। Gather information through soc verbal communications, यानी कि कम्युनिकेट करके ये ज़्यादातर ऑब्जर्वेशन और इंफॉर्मेशन गैदर करता है। Focuses on community interactions, conduct interviews with participants of the group that is being studies, यानी कि जो ग्रुप स्टडी किया जा रहा है उनके पार्टिसिपेंट्स के साथ ये क्या करते हैं, इंटरव्यूज़ कंडक्ट कराते हैं। Ways of collecting data through observing can be structured और अनस्ट्रक्चर्ड। अब ये दो टाइप का हो सकता है, पहला स्ट्रक्चर्ड और दूसरा अनस्ट्रक्चर्ड। अब स्ट्रक्चर्ड क्या होता है?
स्ट्रक्चर्ड ऑब्जर्वेशन में जो रिसर्चर होता है उसने प्री प्लान कर रखा है कि उसको क्या ऑब्जर्व करना है, कहाँ जाकर ऑब्जर्व करना है और अनस्ट्रक्चर्ड।
इसका अपोजिट होता है, जो रिसर्चर होता है उसने कोई भी चीज़ें प्री प्लान नहीं कर रखी होती हैं, वो जाता है पर्टिकुलर प्लेस पे और उसे कुछ ऐसा अगर दिखता है जो रिसर्च करने, जिस पर रिसर्च करने लायक होता है या जो ऑब्जर्व करने लायक होता है, तो वो ऑब्जर्वेशन करता है। Direct access to research phenomena, longer time requirement. से थोड़ी सी मिस्टेक हो गई है, लॉन्गर की स्पेलिंग में मैंने एल की जगह टी लिख दिया है, तो प्लीज़ डोंट माइंड दैट. इसमें टाइम टेकन होता है, ये प्रोसेस ऑब्जर्वेशन की जो प्रोसेस होती है वो लॉन्गर टाइम रिक्वायरमेंट चाहिए होती है उसमें। कैन बी पार्टिसिपेंट और नॉन पार्टिसिपेंट। पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन हो सकता है, नॉन पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन हो सकता है। पार्टिसिपेंट यानी कि कोई भी पर्सन उस कल्चर में या उस सोसाइटी में इन्वॉल्व होके उनके साथ रहकर और तब फिर ऑब्जर्वेशन करता है। और नॉन पार्टिसिपेंट होता है जो उसमें इन्वॉल्व नहीं होता पर किसी दूसरे मीडियम के थ्रू, जैसे कैमरा सेट करके या फिर माइक सेट करके वो वहाँ के कल्चर के बारे में ऑब्जर्व करता है। तो नॉन पार्टिसिपेंट और पार्टिसिपेंट भी हो सकता है। इसमें पार्शियली पार्टिसिपेंट भी होता है कि कुछ लोग होते हैं जो पूरी तरह से उसमें इन्वॉल्व नहीं होते हैं, है ना, कि कुछ रिसर्चर्स होते हैं वो अपनी आइडेंटिटी छुपा के उनके साथ रहते हैं रिसर्च करने के लिए। कुछ रिसर्चर्स होते हैं कि वो केवल पर्टिकुलर कुछ सब्जेक्ट्स के बारे में जानना चाहते हैं, यानी कि उन्हें मान लीजिए उनकी मैरिज के बारे में जानना है तो वो सिर्फ उसी टाइम पर जाएंगे और उसी चीज़ में उनके साथ इन्वॉल्व होकर ऑब्जर्वेशन करते हैं। पर कुछ रिसर्चर्स क्या करते हैं कि वो वहीं पर रहकर ऑब्जर्वेशन करते हैं। कैन बी डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। डायरेक्ट यानी कि जो ऑब्जर्वर है, जो रिसर्चर है, वो खुद जाकर अगर ऑब्जर्वेशन करता है तो वो डायरेक्ट होता है, डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन होता है। और अगर वो किसी के थ्रू, किसी मीडियम के थ्रू ऑब्जर्वेशन कर रहा है, उसने कैमरे का सेटअप कर रखा है या फिर वो की कंसल्टेंट या कल्चरल कंसल्टेंट के थ्रू ऑब्जर्वेशन कर रहा है तो वो इनडायरेक्ट ऑब्जर्वेशन होगा। ऑब्जर्वेशन मीनिंग विविंग और seeing allows study in natural setting of people, यानी कि लोग जिस सेटिंग में रह रहे हैं उसी में जाकर ऑब्जर्व करना, है ना। कंसिस्ट ऑफ डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन, और इसमें डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन हमें मिलती है। ऑब्वियसली जब हम किसी पर्टिकुलर प्लेस पर जाकर और वहाँ का ऑब्जर्वेशन करेंगे तो वो हमें एक एक चीज़ बारीकी से पता चलेगी। दूसरा मेथड आता है field work. Researches in naturalistic settings encompasses a diverse range of social research methods including direct observation, limited participation, analysis, interviews and surveys, etc. Conducts field research having the right team. यानी कि ये जो रिसर्च मेथड है इसमें क्या होता है, अलग अलग रेंज में अलग अलग तरीके से ऑब्जर्वेशन होता है। डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन कि आप डायरेक्टली जाके वहाँ पे ऑब्जर्व कर रहे हो, अपनी आंखों से देखकर सारी चीज़ें फील करके तब आप ऑब्जर्वेशन कर रहे हो। लिमिटेड पार्टिसिपेशन, मैंने पहले बताया था कि आप किसी पर्टिकुलर कल्चर को या पर्टिकुलर ट्रेडिशन को जानना चाहते हो किसी सोसाइटी के, तो आप सिर्फ उस पर्टिकुलर चीज़ में इन्वॉल्व हो रहे हो। ये क्या हो गया आपका लिमिटेड पार्टिसिपेशन हो गया। एनालिसिस करके, इंटरव्यूज़ लेके, सर्वेज करवा के आप क्या करते हो, FieldWork होता है। और क्या होता है, डेटा का कलेक्शन होता है, इंफॉर्मेशंस गैदर करी जाती हैं। कंडक्ट्स अ साइट विजिट, इसमें क्या करना पड़ता है आपको कि आप जहाँ पे ऑब्जर्वेशन करने जा रहे हो आपको एक बार उस एरिया को अच्छे से जानना होता है, क्योंकि अगर हम ट्राइबल स्टडीज़ कर रहे हैं तो वो इनसिक्योर होती है, उन्हें डर होता है कि मे बी ये हमें हार्म करने आ रहे हैं, है ना। तो उसके लिए आपको भी पहले से कॉन्शियस होना पड़ेगा, आपको भी पहले से अलर्ट रहना पड़ेगा कि ये डर की वजह से हम पे भी हमला कर सकते हैं या हमें भी कैसी भी दिक्कत हो सकती है। तो हमें उस साइट का
एक बार देखना पड़ता है, जहाँ पे हम ऑब्जर्वेशन करने जा रहे हैं हमें उस जगह को एक बार जानना पड़ता है, ठीक है। Can be done in a variety of settings such as an urban और virtual environment, a museum, a library, primates conservation area and so on. हर जगह पर ये हो सकता है, जैसे कि म्यूजियम में आप कर सकते हो, लाइब्रेरी में कर सकते हो, है ना। इंट्रोड्यूस्ड बाय ब्रोनिस्लाव मेलिनोस्की, यानी कि इस पर्टिकुलर FieldWork का जो रिसर्च मेथड है इसको ब्रोनिस्लाव मेलिनोस्की के थ्रू इंट्रोड्यूस किया गया है। Quantitative field work anthropologist gather information through surveys और एनालाइजिंग रिकॉर्ड्स, यानी कि ये दो तरह के होते हैं, क्वांटिटेटिव होता है, एक क्वालिटेटिव होता है। तो क्वालिटेटिव सॉरी क्वांटिटेटिव जो FieldWork होता है उसमें क्या होता है, एंथ्रोपोलॉजिस्ट इंफॉर्मेशन गैदर करते हैं सर्वे करके, या जो रिकॉर्ड्स उनके पास पुराने प्री हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स जो उनके पास होते हैं उसके थ्रू ये इंफॉर्मेशन गैदर करते हैं। Qualitative field work includes gathering information through group interviews, through online discussions and most importantly through participant observation. अब जो क्वालिटेटिव FieldWork होता है उसमें ये इंफॉर्मेशन कैसे गैदर करते हैं, ग्रुप इंटरव्यूज़ कराते हैं, ऑनलाइन डिस्कशंस करते हैं, है ना, most importantly through participant observation. हम पहले भी पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन के बारे में पढ़ चुके हैं, तो ये क्वालिटेटिव FieldWork का एक पार्ट है पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन। अब थर्ड आता है जेनेटिक स्टडी और Genealogy, यानी कि वांशिक जो अनुक्रम होता है उनका, जो वांशिकता होती है उसके बारे में, वंशावली के बारे में पढ़ना या जानना। Genealogy is the study of families, family history and the tracing of their lineages. Family history के बारे में पढ़ना, फैमिलीज़ के बारे में जानना। जैसे आप बहुत से लोग होते हैं वो कहते हैं कि हम इनके वंशज के हैं या हमारे वंशज ये हैं, है ना, हम वहाँ से बिलोंग कर रहे हैं, तो आपको कैसे पता है? तो ये जेनेटिक स्टडीज़ होती हैं, इंफॉर्मेशंस होती हैं जिनके थ्रू हम ये बोल पाते हैं कि हमारे वंशज वो हैं या हमारे पूर्वज वो हैं। Uses oral interviews, historical research, genetic analysis and other records to obtain information, यानी कि इंफॉर्मेशन गैदर करने के लिए इसमें भी इंटरव्यूज़ कराने पड़ते हैं, पुरानी ऐतिहासिक रिसर्चेस करनी पड़ती है, पुरानी चीज़ों के लिए रिसर्चेस करनी पड़ती हैं, है ना, उसमें बुक्स भी इंक्लूडेड होती हैं, हमें वो भी रीड करनी पड़ती हैं। Demonstrates kinship and pedigrees of its members, ये क्या करता है, किनशिप सिस्टम के बारे में बताता है जो, और पेडिग्री यानी कि एक फैमिली ट्री जो हमारा बनता है कि हमारी उत्पत्ति कहाँ से हुई है, ये उसके बारे में हमें बताता है। Originated from Greek word genealogia which means the making of pedigree. इस वर्ड से ये जनरेटेड है, ग्रीक वर्ड है जेनोलॉजिया जिसका मीनिंग होता है पेडिग्री यानी कि फैमिली ट्री या फिर उस लाइन को ट्रेस करना, है ना, tracing lineages.
ये स्टडी भी माइक्रो और मैक्रो दोनों लेवल पे होती है, यानी कि आप पर्सनली अपनी फैमिली के बारे में जानना चाहते हैं तो भी आप जान सकते हैं, और अगर हम एक सोसाइटी के एक ग्रुप के बारे में जानना चाहते हैं तो भी हम इसके थ्रू जान सकते हैं। It's about discovering your heritage, creating a story about your family और creating a medical history. It connects with the past while building up the future, यानी कि ये फ्यूचर को देखते हुए पास्ट से आपको कनेक्ट कराता है। Gives people a sense of where they come from, यानी कि ये लोगों को बताता है कि उनकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है, उनकी वो किसके वंशज हैं, उनके पूर्वज कौन है, ये सारी चीज़ें हमें जेनेटिक स्टडी के थ्रू पता चलती है। Provides an insight to family history including the changes and developments from the past to present. It helps determining the biological parents of a child, यानी कि ये किसी भी पेरेंट सॉरी किसी भी चाइल्ड के जो बायोलॉजिकल फादर या मदर हैं, पेरेंट्स हैं, उनके बारे में बताने में भी ये हेल्प करता है। और ये क्या करता है कि फैमिली हिस्ट्री के बारे में बताता है, हमारी जो वंशावली है उसके बारे में बताता है, विरासतें जो हैं उन सारी चीज़ों के बारे में हमें जेनोलॉजी में पता चलता है। अब जेनोलॉजी जेनोलॉजिया वर्ड से डिराइव्ड है, ग्रीक वर्ड है, ठीक है। जेनिया मीन्स होता है जनरेशन और लॉजिया या लोगोस मीन्स होता है नॉलेज या साइंटिफिक स्टडी आप कह सकते हैं, या स्टडी, है ना। It is derived to trace ancestry, an important part of field research introduced by W H R Rivers in 1912, William Halsey Rivers Rivers, यानी कि ये किसके थ्रू इंट्रोड्यूस करवाया गया था, डब्ल्यू एच आर रिवर्स के थ्रू इंट्रोड्यूस करवाया गया था। और ये हमारी एंसेस्ट्री यानी कि हमारे जो पूर्वज हैं उनसे हमें कनेक्ट कराता है, उनके बारे में हमें इसमें पढ़ने को मिलता है। तो फ्रेंड्स ये था आज का वीडियो जो मैंने बहुत ही सरल भाषा में समझाने की कोशिश करी है, तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो और सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई हों तो please don't forget to do like, share and subscribe to my channel. Please keep supporting ताकि मैं ऐसे ही और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपके लिए। आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, आप मुझे मेरे टेलीग्राम चैनल पर फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर आपको वीडियो से रिलेटेड सारे नोट्स, पीडीएफ फाइल्स और सारे शॉर्ट नोट्स ईजिली मिल जाएंगे। इंस्टाग्राम और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करना ना भूलें। Thank you so much.